तो दोस्तो आज मैं रिव्यू करूंगी कुछ ट्रेंडिंग शॉट्स पे जो कि यूट्यूब पे लोगों ने काफी ज्यादा पसंद किये हुए तो बिना किसी देरी के हम इसको शुरू करते हैं और वीडियो के एंट तक ज़रूर बने रहना वीडियो पसंद आये तो लाइक शेर सब्सक्राइब करना फिल्कुल ना भूले तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो हमारा देश चाकरू को रहा है वहीं अगर हमारे देश का आम आदली मौजूदा सरकार से कोई गंबीर सवाल कर ले तो हमारे देश के निताओं के पास चुपी के अलावा और कोई जवाब नहीं होता सर मैं यह जानने चाहते हूं कि आपने बोला था आने के बाद कि मोधी सरकार चार सो पार और हर जेगर लिखा भी होता है जब आपको भरोसा है कि मोधी सरकार दुबार आएगी चार सो पार से ही तो फिर चंडीगर में वोट्चोरी करने की क्या जरूत पढ़े चंडीगर म अर। 도स्तों आपका मरे देश के अंतभक्तों चीर अ cao tuc, पता ही होगा जहां सी सब्सक्स की एपना पेट भरता है, वहीं हमारे देश के अंतभक्तों अगर गोबर भी पोश्टिक लगने लगे, तो बर्या ऐसी लोग पैदा होते हैं वनवाई था है तो लेटेस्ट निसे माराना परताग के बाप में बहुत पर राइना बहुत सुट शुटी कारें जोट बोल रहे हैं जोड़ बोल रहे हैं इने कुछ मालूम ही नहीं है जहां गोदी मीडिया ने नॉर्मल सीने वाले को भी 56 इंच का बना दिया हो और जनता उसे इंसान नहीं शेर समझने लगे तो देखें क्या हाल होता है देखते हैं मोदी वह सेर है जपटड़ा मारता है और सिधा अंदर लेके भाड़ता है और तुम चुहे हो चुहे के तरह मनी पूर्ण मोदी सेर है लेकिन उसका सरक्रस मास्टर मास्टर कोन है गौतमड़ानी अब दूसरा सेर को सिकार करता है देखो ब्खतों की नोलिज देखो जेल चुआ को सिकार करता है और अब ये सारे मोदी के भक्त हैं इन सब कर मूदी से प्यार है thrilled met मोजी से प्यार है शरीर से सारों सलामत है दिमाग से सब के सब किमार है अंग्रेस और इंडी कड़ बंदन के लोगों को जब देश में चुनावी महल चल रहा हो और महां पर विकास और विरोजगारी की कोई बात ही ना उठाए जाए और चुनावों में सिर्फ मुद्दा सावन में मतन बनाने का मौज ले रहे हैं जली ना तेरी भी जली ना देश के लोगों को चिड़ाने का काम करते हैं चड़ा समझाओ इससे समझाओ सावन में कौन मतन खा रहा है और ये चर्चा कोई सामाने आदमी नहीं देश के प्रधान मंत्री भी कर रहे हैं एक सो चालीस करोड का देश दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंत्र तीसरी अर्थ बेवस्था बनने की दिशा में जब देश के अगले पांच सालों की दशा और दिशा तै करने के लिए चुना हो रहे हैं मतन मुर्गा पर लड़ाई आ गई है जैसा नेता वेसास्तर तुमारे जैसे लोग इस देश के लिए श्राब क्या मंदिर बनी रहा है और मंदिर श्रे बनने को लेकर अलग लग संगठन है वैसे तो मोदी जी हमारे देश के साद्वों के बहुत ही पसंदी दनीता रहे हैं और मोदी जी ने भी हमारे देश के साद्वों के बहुत ही प आप सबसे बड़े धर्म गुरु है यह जो रामंदिर अब बना हुआ है किसे आप इसे श्रे देंगे उट कुस्टिन देखिए पांसो सालों का संघर्ष रहा है जाने कितने राजा जाने कितने सहनिक इसके लिए खेथ हो गए ती नग से यह जोगों है अत्मोतसर्ग है उनको श्रे नहीं जाएगा नरेंदर मोदि को तो आज की अज की मिलीया कही नियम है कि उनको नरेंद्र मुदी की सिभाई कोई बात करो थे. नहीं नहीं आप कई हम हम नहीं कहना चाहिए ठीक है एक उप्षी नरेंदमोदी का कहो एक उप्षाइब दिल्ली में भाजबा चुनाव तो जीत नहीं पाती तो क्या ये दूसरा तरीका है सत्ता पे कब्जा करने का कि मुख्यमंत्री को अंदरी कर दो है हमारे यहां ऐसा ही होता है वा मोदी जी वा आप सच मुझ ग्रेट हो अगर क्यों मैं नहीं बता हूंगा अधिक कजाब तूबी वाजाद में आप हमसे मीटिंगें बातचीत से पहले कुछ बता रहे हैं ते 2029 तक भारत हिंदूराश भोसित हो जाएगा इजित गवा जाएगा गया तो और भी मुझ गई हैं प्रियक है यह बताएगे कि आपके गाव में क्या मुसलिम नहीं है हां लेकिन मुस्लिम है लेकिन जो उन लोगों को जो हिंदू राष्ट बनेगा न जब उसका जो जो बोल रहा है कि हम हमारे अबे जल्दी बोलकर सुबे पनवेल निकलना है हम हमारे समाज के उदर से हम उसको एक कटे कटे हुआ है हुआ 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 है